मैं आशीष राठी RESULT GURU 2.0 पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। SSC gd की ऑफिशियल आंसर की आउट हो चुकी है। जैसे कि आप सभी को पता है कि 13 फरवरी को आपका SSC gd का एग्जाम कंप्लीट हुआ था और आज 18 फरवरी है, चार दिनों के बाद ही एसएससी ने ऑफिशियल आंसर की लॉन्च कर दी है। तो अब सभी स्टूडेंट्स एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर, ऑफिशियल वेबसाइट किस नाम से आपको मिलेगी, S S C dot N I C और डॉट इन पर आप जाओगे और आप अपनी आंसर की यहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। अभी वेबसाइट हो सकता है कि आपकी थोड़ी सी हो, थोड़े समय के बाद आप अगर चेक करोगे तो ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी और यहाँ से आप आंसर की चेक कर सकते हो। जब आप आंसर की चेक करोगे तो आपको एक तो डालना पड़ेगा आपका रोल नंबर, एक आपको रोल नंबर डालना पड़ेगा। मान लो कि आपका roll number X Y Z है और इसके बाद आपसे मांगेगा पासवर्ड। पासवर्ड जैसे कि मान लो कि आप लोगों का जन्म 3 अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था तो आपको डालना पड़ेगा 3 अप्रैल, चौथा महीना होता है अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे। बाकी आप इसके लिए अपने एडमिट कार्ड पर जाकर आपको रोल नंबर भी लिखा होगा वहां पर और पासवर्ड भी एडमिट कार्ड पे जो लिखा है उसको एज it is छाप के आपका paper as it is open हो जाएगा जो आप पेपर देकर आए थे। तो वहां से आप अपने आंसर भी चेक कर सकते हो कि आपके कितने नंबर यहाँ पर बन रही है। प्रत्येक सही क्वेश्चंस के लिए आपको 2 नंबर मिलेगा और इसके साथ साथ आपकी निगेटिव मार्किंग भी है, वन बाई फोर्थ आपकी निगेटिव है, है ना। अब देखो यहाँ पर जब आप चेक करोगे, मान लो कि ये सवाल आपको दे दिया, यहाँ पर ये आपका क्वेश्चन है, इसके बाद ऑप्शन आएंगे, ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा और डी आएगा। यहाँ पर आएगा चूजन ऑप्शन, यानी कि जो आपने चूज करा है जिस ऑप्शन को। मान लो कि आपने चूज करा है ए ऑप्शन और जो यहाँ पर सही ऑप्शन होगा ग्रीन कलर का होगा, तो आपने जो चूज करा है वही सही है, तो आपका नंबर सही बन गया। या आपने ए ऑप्शन चूज करा है और सही है आपका सी है, तो यानी कि आपका गलत हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको अपने आंसर चेक करने हैं। साथ ही साथ आंसर चेक करने के बाद आपको ये बताना है कि आपके एक्चुअल में कितने नंबर बन रहे हैं और उन नंबर का कमेंट कमेंट सेक्शन में करना है। हो सकता है कि जब आप आंसर चेक करोगे इसमें एक आध सवाल कुछ गलत भी आपको मिल जाए, ठीक है ना, एक आध सवाल के आंसर की गलत आ सकती है या क्वेश्चन गलत हो सकता है। तो उसके लिए प्रोसीजर होता है आप लोगों का कि ऑब्जेक्शन, आप उस सवाल का ऑब्जेक्शन कर सकते हो और ऑब्जेक्शन करने के लिए सौ रुपये ईच क्वेश्चन आपको पेमेंट करना होता है, सौ रुपये ईच क्वेश्चन, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे ऑब्जेक्शन करने के लिए। और अगर वाकई में आपका सवाल गलत है और आपने ऑब्जेक्शन कर दिया तो एसएससी उसका रिव्यू करती है। अगर रिव्यू करने के बाद वो सवाल वाकई में ही गलत निकला तो उस क्वेश्चन के नंबर आपको मिलेंगे, केवल आपको ही नहीं मिलेंगे, यानी कि सभी बच्चों को नंबर मिलेंगे, भले ही किसी एक बच्चे ने ऑब्जेक्शन करा हो, नंबर सबको मिलते हैं। तो आप जल्दी से जाइएगा ऑफिशियल वेबसाइट S S C dot nic dot in पर, अपने आंसर चेक करिएगा। अगर कोई सवाल गलत है तो वो भी आप बता सकते हो, उसको एक बार हम लोग भी रिव्यू कर लेंगे, आपको बता देंगे कि क्या वाकई में सवाल गलत है या नहीं है। और अपने नंबर कमेंट सेक्शन में आप लोगों को जरूर बताना है।
इसी तरीके की अपडेट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप अपने परिवार RESULT GURU 2.0 के साथ जुड़ना मत भूलिएगा।